नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका भाई Prateek Malik और स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel tcf prateek malik पर। आज मैं लेकर आया हूं आपके लिए हिंदी की थर्ड क्लास, जिसके अंदर हम बात करेंगे क्रिया के बारे में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आपने अभी तक हमारे kvs preparation batch में रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया है तो आप निःशुल्क इस व्हाट्सएप नंबर पर eight zero seven six three nine two seven one seven पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। आपको करना बस ये होगा कि आपको अपना नाम और kvs preparation लिख कर भेजना है। उसके चार या पाँच दिन बाद आपको पर्सनल गाइडेंस देनी शुरू कर देंगे हम, और मैं पर्सनली खुद मैसेज करूँगा। ठीक है दोस्तों, चलिए, और जैसे ही मतलब आपका बैच स्टार्ट होता है, स्टार्ट करते हैं। सही वाक्य छाटिए। ठीक है, पहले मन में सोच लो इनमें से सही कौन सा है। ठीक है, वीडियो के एंड में मैं आपको बताऊंगा कि सही कौन सा है और कहाँ आपने गलती की थी। ठीक है, चलो वीडियो के एंड में क्या, वीडियो के स्टार्टिंग में एक चीज़ तो बता देता हूँ। जिन लोगों ने ये सोचा है, उसने प्रश्न पूछा ये सही है, तो भैया ये बिल्कुल गलत है। देखो एक चीज़ बताता हूँ, बहुत लोगों को नहीं मतलब पता होती है, लेकिन उनको ये नहीं पता होता कि हम सही यूज़ कर रहे हैं या गलत। देखो प्रश्न किया जाता है, ठीक है, जो हम प्रश्न हम प्रश्न पूछते नहीं हैं, ठीक है, हम बात पूछते हैं। अगर पूछ बात आएगा कि बात पूछी जाती है, प्रश्न किया जाता है और उत्तर दिया जाता है। समझ में आया? उत्तर को देते हैं हम, प्रश्न करते हैं और आ, बात पूछते हैं, समझ रहे? तो इस वजह से ये गलत हो गया। ठीक है, तो ये क्रिया से रिलेटेड है, बाकी बाकी की चलो बाद में कर लेंगे लास्ट में, एंड में। लेकिन यहाँ जो इम्पोर्टेंट चीज़ है ना, वो कि ये क्रिया के भेद भी है। समझो इन चीज़ों को, ये क्रिया के भेद बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इनको हम तीन तरह से बांट देते हैं, तीन तरह से बांट देते हैं, कर्म के आधार पर, रचना के आधार पर, प्रयोग के आधार पर, और स्थान जहाँ पे हम उसको यूज़ करते हैं उसके आधार पर। बात करूंगा इन तीनों के बारे में। पहली बात तो ये समझो, कुछ बच्चे ये कहते हैं कि जो इसके अंदर कुछ कुछ भेद होंगे, ठीक है, और इसके अंदर कुछ कुछ भेद होंगे, तो वो ये कहते हैं कि सर ये तो उसमें भी आया था। देखो जैसे ये वाली क्रिया तो लगभग सब बच्चे पढ़ते हैं, कभी ना कभी जरूर पढ़ी होगी। इसके अंदर कर्म के आधार पर कौन सी होती है? सकर्मक क्रिया, अकर्मक क्रिया। जो सकर्मक अकर्मक है उसमें कर्म ही आ गया तो वो कर्म के आधार पर होती है, समझ लो पहली बात तो ये। अब ये क्रिया हम नहीं पढ़ते ज़्यादातर, ज़्यादातर बच्चे ये वाली क्रिया नहीं पढ़ते, तो इन बातों का ध्यान रखना है थोड़ा सा, ठीक है। तो अच्छा, इन तीनों क्रिया के अंदर कुछ ऐसी हो सकती है, कोई चीज़ मैं बोलूँ वो इसके अंदर एक एक भेद में आए, इसके अंदर एक भेद में आए, इसके अंदर दूसरे भेद में आए, तो ऐसा हो सकता है। आप ये मत सोचना कि सर ये तो हमने स्थान की विविधता के आधार में पढ़ी थी, ठीक है, ये कर्म के आधार वगैरह में पढ़ी थी, ये हमारी सकर्मक क्रिया है, तो ये हमारी इसमें कैसे आ जाती है। देखो हम क्या करते हैं, हमने कैटेगरी बनाई है, हम इन तीनों को अलग अलग आधार पर देखते हैं। अगर मान लो जैसे आपकी कमरे में बहुत सारी चीज़ें हैं, तो मैं ये कहूँगा सारी हरी चीज़ें एक साथ कर लो, इकट्ठी कर लो, तो उसके अंदर पेन भी आ जाएगा, उसके अंदर हो सकता है आपने कोई हरा सामान रख रखा हो खाने का, वो भी आ जाएगा, ठीक है, आपके हरे कपड़े भी आ जाएंगे, तो सारी चीज़ें हरी आ जाएंगी। तो एक मान लो एक वो आधार दे दिया मैंने, दूसरा आधार मैंने दे दिया खाने के आधार पर बांटो, ठीक है। तो अब देखो पेन आपका हरे हरे वाली चीज़ के अंदर आपका पेन आ गया था और आपका साथ में ही आपका आया था खाने की कोई चीज़ थी, लेकिन अब जब मैं खाने के आधार पर बांट रहा हूँ तो अब वो खाना खाने खाने की चीज़ें हो सकता है उसके अंदर लाल टमाटर भी आ जाए, समझ रहे हो, लाल टमाटर आ जाएगा, लेकिन वो खाने वाली चीज़ें होंगी ना। और जितनी भी हमारी हरी खाने वाली चीज़ें होंगी, हरी पत्तेदार सब्जी या कुछ भी चीज़ें होगी, वो सारी आपकी सेकंड वाले में आ जाएंगी। तो सेम यही वाली चीज़ होती है, तो आधार में कंफ्यूज मत होना, ठीक है। चलो स्टार्टिंग करते हैं पहले स्थान की विविधता। तो देखो पहले जब हम करते हैं, हम ये देखते हैं कि हमारी क्रिया यूज कहाँ की जा रही है। मुझे नहीं लगता मेरे को ये बताने की जरूरत है कि क्रिया होती क्या है। वह शब्द जिससे हमारा काम का करना या होने का पता चलता है वो हमारी क्रिया होती है। ये तो हमने चौथी क्लास के बच्चे को भी रटवा रखा है, इसमें इतनी बड़ी बात नहीं है। लेकिन अब बात करते हैं कि स्थान की विविधता, कहाँ हम उस क्रिया को यूज़ कर रहे हैं उसके आधार पर दो चीज़ें होती हैं, एक होती है समापिका क्रिया, एक होती है असमापिका क्रिया। समापिका क्रिया में क्या होता है कि जब हमारे वाक्य के अंत में क्रिया यूज होती है, ये मेनली हमारा अंत में जो भी आप कहोगे मैंने खाना खाया या कुछ भी कर लिया, तो ये हमारी एंड में यूज हो रही है, खेल रहा है, ठीक है। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि बीच में या प्रारंभ में हमारी क्रिया यूज हो जाती है, तो उसको बोलते हैं असमापिका क्रिया। तो वो कौन सी होती है, वो होता है जैसे वह भागते भागते रुक गया, समझ रहे हो, तो ये भागते भागते रुक गया, समझो, ठीक है। तो यहाँ ये भागते भागते वाली चीज़ है। आपसे मिलकर मिलकर बड़ी खुशी हुई। तो भैया पहली बात तो ये समझो कि असमापिका क्रिया के अंदर दो क्रिया होंगी ही होंगी। देखो हमारी क्रिया एंड में ही यूज़ होती है, इसमें कोई दो राय नहीं है, क्योंकि जो हमारा हिंदी है, देखो इंग्लिश और हिंदी के अंदर डिफरेंस क्या है, इस इंग्लिश के अंदर कैसे चीज़ें चलती हैं। देखो इंग्लिश के अंदर हम अभी सिंटैक्स वगैरह की और बाकी सारी चीज़ों की बात करेंगे इंग्लिश पेडागोजी के अंदर तो हम बात करेंगे, लेकिन अभी समझ लो कि इंग्लिश के अंदर हमारा होता है सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट, जबकि हिंदी के अंदर हमारा होता है सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट वर्ब। वर्ब का मतलब होता है क्रिया, तो यहाँ तो एंड में आएगी, लेकिन यहाँ पे अगर बीच में आ रही है ना तो इसका मतलब समझ लेना दो या दो से अधिक क्रिया होंगी। तो जहाँ दो या दो से अधिक क्रिया आ जाएंगी ना तो उसके अंदर एक समापिका क्रिया होगी होगी, असमापिका क्रिया सॉरी, ठीक है। जब सिंगल क्रिया होगी तो आपकी उसके अंदर समापिका क्रिया ही होगी, वो एंड में यूज होगी। तो समझ में आ गया। तो ये पहचान होती है, पहचान के हिसाब से मैंने आपको बता दिया। नेक्स्ट पे चलते हैं कर्म के आधार पर। ये आप बहुत लोग पढ़ चुके होंगे, कर्म के आधार पर सकर्मक क्रिया होती है, अकर्मक क्रिया होती है, ठीक है। इसके अंदर होता है कर्म की आवश्यकता होती है, इसके अंदर कर्म की आवश्यकता नहीं होती, ठीक है। अब देखो मैं खाना खाता हूँ, राम ने रावण को मारा, उसने मुझे पेन दिया, ठीक है। अकर्मक क्रिया में है घोड़ा दौड़ता है, बच्चा रोता है, वह दिल्ली रहता है, दिल्ली में रहता हूँ आना चाहिए था, ठीक है, पर चलो कोई ना। अब देखते हैं, सुनो मेरी बात, साफ साफ और सिंपल सिंपल एक आपको तरीका बता देता हूँ सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया के अंदर भेद करने का। आपको क्वेश्चन दिया जाएगा ये कि इनमें से सकर्मक क्रिया अकर्मक क्रिया छाटो, तो आपको पता होनी चाहिए ये चीज़, ठीक है। तो सकर्मक अकर्मक में आपको क्या करना है कि आपको कुछ वर्ड हटा के, ठीक है, इससे क्वेश्चन बनाना है। क्वेश्चन क्या बनाना है, क्या, और किसको, क्या और किसको। अगर इनमें से दोनों में से किसी एक का भी जवाब आपको मिल गया ना तो वो हमारी सकर्मक क्रिया होती है। अगर जवाब नहीं मिलता है तो वो अकर्मक क्रिया बनती है। मतलब आप ऐसा क्वेश्चन नहीं बना सकते जिसके अंदर अक-, अ, क्या और किसको हम डालें। जैसे कि अगर मैं यहाँ डालूँ मैं खाना खाता हूँ, तो मैं क्या खाता हूँ, आया समझ में। राम ने रावण को मारा, राम ने किसको मारा, उसने मुझे पेन दिया, उसने किसे पेन दिया या किसको पेन दिया, और उसने मुझे क्या दिया, समझ रहे हो। अब देखो यहाँ पे सकर्मक क्रिया के भी दो भा-, भाग हो जाते हैं। एक होता है एक कर्मक, एक कर्मक होगा आपका, ठीक है, एक कर्मक क्रिया होगी, ठीक है। एक होता है द्विकर्मक। जब आपको क्या और किसको दोनों का आंसर मिल जाएगा ना, क्या और किसको का दोनों का आंसर मिल जाएगा, तो वो हमारा होता है द्विकर्मक, ठीक है। और जब आपको एक का ही जवाब मिलेगा तो वो आपका होता है एक कर्मक। जैसे कि यहाँ था मैं खाना खाता हूँ, मैं क्या खाता हूँ, मैं किसको खाता हूँ, ये चीज़ नहीं है ना, मैं क्या खाता हूँ, तो एक का जवाब मिला तो ये एक कर्मक हो गया। राम ने रावण को मारा, राम ने किसको मारा, ठीक है। लेकिन यहाँ मुझे दोनों का जवाब मिल जाएगा इस वाले में, मैंने, अ, उसने मुझे क्या दिया, ठीक है, उसने किसको पेन दिया, ठीक है, तो दोनों चीज़ों का जवाब मिल गया, तो ये हमारी द्विकर्मक होगी। अब देखो अकर्मक क्रिया के अंदर अगर मैं बात करूं, अकर्मक क्रिया के अंदर आप कर ही नहीं सकते ये चीज़ें। जैसे कि, अ, घोड़ा दौड़ता है, ठीक है, तो अब भैया क्रिया तो है दौड़ना, लेकिन अब ये कौन सी क्रिया है हम कह ही नहीं सकते, कुछ बता ही नहीं सकते, ठीक है। तो मतलब हम कर ही नहीं सकते इसके अंदर क्या क्या दौड़ता है, किसको दौड़ता है, हम ऐसा कुछ थोड़ी कर सकते हैं। या बच्चा रोता है, चिड़िया उड़ती है, वह दिल्ली में रहता है, तो हम इसके अंदर क्या या किसको का क्वेश्चन डाल ही नहीं सकते, तो ये हमारी अकर्मक क्रिया हो गई है। आया समझ में? जब दोबारा बता रहा हूँ, अब देखो मान लो इसको मुझे द्विकर्मक बनाना है, ये एक कर्मक सकर्मक क्रिया है, आया समझ में? सकर्मक के दो भाग बताए हैं, इसके अंदर मुझे एक ही चीज़ पता चल रही है। मान लो मैं यहाँ लिखता राम ने रावण को घूसा मारा, ठीक है, तो जो ये घूसा मारा, ठीक है, तो राम ने रावण को क्या मारा, घूसा मारा। राम ने रावण, राम ने किसको घूसा मारा, रावण को घूसा मारा, समझ रहे हो? यहाँ तीर भी हो सकता था पर मेरे मुंह से घूसा निकला तो अब काम चला लो भाई, ठीक है। तो कुछ भी है आपको पता चल गया, लिख लो, ये नोट कर लो। जब मुझे क्या या किसको का जवाब मिल जाएगा ना तो मेरी सकर्मक क्रिया होगी। जब एक का जवाब मिल जाएगा तो सकर्मक में एक पार्ट होता है, एक कर्मक वो होगा, क्या या किसको का जवाब मिलेगा। जब दोनों का पता चल जाएगा तो वो द्विकर्मक क्रिया होगी, और जब मुझे पता ही नहीं चलेगा तो ये मेरा अकर्मक क्रिया हो गई। अब एक और बात बताता हूँ, कई बच्चे ये पूछते हैं कि मेरा नाम प्रतीक है, मैंने ये लिख दिया, सर आ, आ, मैं खुद की मात्रा गलत लगा रहा हूँ, मेरा नाम प्रतीक है, ठीक है, तो अब सर इसके अंदर भी मेरा नाम क्या है, तो सर अब इसके अंदर बताओ, इसके अंदर हमने क्या किया है? तो भैया इसके अंदर क्रिया दिख रही है तुम्हें, ठीक है, सकर्मक या अकर्मक निकालोगे, इसके अंदर क्रिया भी तो होनी चाहिए, इसके अंदर कोई क्रिया है ही नहीं। मेरा नाम प्रतीक है, इसके अंदर क्रिया है ही नहीं, समझ रहे हो? तो जब क्रिया ही नहीं है तो हमारा कुछ भी नहीं होगा, ठीक है दोस्तों। तो क्रिया का होना जरूरी है। जैसे यहाँ पे खा, खाता, दौड़ता, ये सारी चीज़ें जो थी ना, ये हमारी क्रिया थी। तो I hope ये तो क्लियर हो गई होंगी, ये आपको पहले से भी थोड़ी बहुत पता होंगी। आगे इसको और डीप में पढ़ेंगे जब हम वाच्य पढ़ेंगे ना भैया। वाच्य होते हैं आपके इंग्लिश में जैसे वॉइस होते हैं ना, इसी तरह से हिंदी में वाच्य होते हैं। और जिन बच्चों की इंग्लिश काफ़ी अच्छी है वो एक काम करना, इन अकर्मक क्रिया जो ये है ना, आ, इन इनके आप वॉइस चेंज करना, इनको एक्टिव वॉइस में पहले बनाना, फिर इनको वॉइस चेंज करना पैसिव वॉइस, तो आपको डिफरेंस यहीं पता चल जाएगा। इनका पैसिव वॉइस इंग्लिश के अंदर नहीं बन सकता, इन सब का अकर्मक क्रिया की ये और पहचान होती है, इनका पैसिव वॉइस बन ही नहीं सकता, ठीक है, इंग्लिश के अंदर। हिंदी में बना देंगे, हिंदी में सब कुछ जुगाड़ू है हम, ठीक है। अब बात करते हैं रचना प्रयोग के आधार पर, ठीक है। ओहो, ये हाईलाइट करने रह गए, पर चलो कोई ना, काम चला लेंगे। सामान्य क्रिया, देखो रचना या प्रयोग के आधार पर किसी चीज़ की क्रिया की रचना कैसी हुई है, आया समझ में? वो कर्म और वो कहाँ यूज़ होता है वो तो पहले चला गया। अब रचना या प्रयोग, हम प्रयोग कैसे कर रहे हैं। जब एक ही क्रिया होती है ना, एक सिंपल क्रिया है, तो हम उसको सामान्य क्रिया बोल देते हैं। लड़का किताब पढ़ता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है भैया, ये हमारी सामान्य क्रिया हो गई, बात खत्म, ठीक है। जब हमारी संयुक्त क्रिया, संयुक्त क्रिया क्या होती है, जब उसके अंदर दो या दो से अधिक भिन्न क्रिया से मेल होता है ना, तो हमारी संयुक्त क्रिया होती है। उसने खाना खा लिया, लिया अलग चीज़ है, खा अलग चीज़ है, बना अलग चीज़ है, लिया अलग चीज़ है, आया समझ में? दो या दो से अधिक जब हमारी क्रिया मिलती है और जो दो भिन्न भिन्न क्रिया होनी चाहिए, तो अब इस पूरी को खा लिया को मैं क्या कहूँगा, संयुक्त क्रिया कहूँगा, और बना लिया को क्या कहूँगा, इसको भी संयुक्त क्रिया कहूँगा। आया समझ में? अच्छा एक चीज़ और बताता हूँ, वह एक सहायक क्रिया भी होती है। सहायक क्रिया शायद इसके अंदर मैंने लिखी नहीं है, पर आपको बता देता हूँ सहायक क्रिया के अंदर क्या होता है। वह वह खेल रहा है, तो उसके अंदर जो रहा है वर्ड आया ना, ये रहा है, तो ये हमारी संयुक्त क्रिया हो गई। वो संयुक्त कह रहा हूँ, ये सहायक क्रिया हो गई, ठीक है। खेलना तो, खेल तो हमारा क्रिया था, मेन क्रिया ये थी, ठीक है, लेकिन उसको यूज करने के लिए हमने खेल चुका है, रहा है, जो ये चुका है, रहा है, ये वर्ड होते हैं ना, ये हमारी सारी हमारी सहायक क्रिया होती हैं। आया समझ में? सिंपल चीज़ होती है। चलो नेक्स्ट पे चलते हैं भाई, बनाते रहो नोट्स बनाते रहो। प्रेरणात्मक क्रिया बड़ी बेगैरत सी क्रिया है, कहने को तो ये कहते हैं कि प्रेरणार्थक क्रिया है, नाम तो इसका ऐसा लिख रखा है, लेकिन इसके अंदर प्रेरणा वगैरह कुछ नहीं होती। बड़ी देखो क्या करवा रहा है, दूसरों से काम करवाना। प्रेरणा हम कैसे बनते हैं, हम जब खुद कुछ करके दिखाते हैं ना, ये दूसरों से करवाएंगे। जैसे उसने डाकिए से पत्र लिखवाया, ठीक है, प्रिंसिपल ने टीचर से काम करवाया, तो जो ये करवाया, लिखवाया, ये सारी जितनी होती है ये हमारी प्रेरणार्थक क्रिया होती हैं, ठीक है ना। लिखना, लिखना हमारी सिंपल क्रिया थी, लिखवाना हमारी प्रेरणार्थक क्रिया बना दी भैया इन्होंने। हारना, ठीक है, सॉरी जीतना सिंपल क्रिया थी, जिताना प्रेरणार्थक क्रिया हो गई। आया समझ में? हारना, हरवाना, ठीक है। तो ये डिफरेंस आपको पता चल गया होगा कि जब हम किसी दूसरे से काम करवाते हैं ना, खुद नहीं करते, खुद पीछे होते हैं, वो होता है ना कि दूसरे के कंधे पे बंदूक रख के चलाना, तो ये वही है, इसीलिए मैं इसको बेगैरत क्रिया कह रहा हूँ। चलो नेक्स्ट पे चलते हैं, पूर्वकालिक क्रिया। देखो ऐसा होगा कि इसके अंदर दो क्रिया आपकी यूज होंगी, ठीक है, दो क्रिया यूज जरूर होंगी, लेकिन वो एक के बाद एक होंगी, मतलब एक पहले होगी एक बाद में होगी, इस तरह से होगा। तो जो पहले वाली क्रिया होती है ना, वो हमारी पूर्वकालिक क्रिया होती है। जैसे कि राम पढ़कर सो गया, तो इसके अंदर पहले जो क्रिया खत्म हो चुकी है हमारी, कौन सी है, पढ़कर, पहले पढ़ गया ना वो, पढ़ लिया ना भाई उसने, तो पहले पढ़ाई खत्म कर ली उसने, तो उसके बाद में वो सोया है ना, तो इसके अंदर जो पढ़कर होगा ना वो हमारी पूर्वकालिक क्रिया होगी। ये वाला, ये वाला, ये पढ़कर, ये हमारी पूर्वकालिक क्रिया होती है। समझ में आ गया? एक तत्कालिक भी होती है, उसके बारे में वो इतनी ज़्यादा पूछी नहीं जाती, इसलिए मैं उसको करवा भी नहीं रहा, ठीक है, पर कोई ना। नाम धातु क्रिया, जो हमारी संज्ञा सर्वनाम विशेषण से बनती हैं वो हमारी नाम धातु क्रिया होती हैं। नाम धातु क्रिया के अंदर जैसे कि हाथ से बना दिया हथियाना, गरम से बना दिया गरमाना, दुख से बता दिया दुखाना, रंग से बना दिया रंगना, बात से बता दिया बतियाना, लात से बता दिया लतियाना, ठीक है। ये, ये वर्ड जो लतियाना है, जब मैं केवी में आया तो मुझे जो हमारे ईस्टर्न बेल्ट, ईस्टर्न जो यूपी है या बिहार है, यहाँ बहुत यूज़ होते हैं कि सर उसको लतिया देते हैं, ठीक है। तो ये हमारा हरियाणा में, दिल्ली में इतना ज़्यादा यूज़ नहीं होता, लेकिन अब जो ये लात से लतियाना, इसलिए ये मैंने इसमें डाला है, ठीक है। तो लात से लतियाना बन गया, चमक से चमकना बन गया। तो ये जो हमारी होती हैं ये संज्ञा सर्वनाम और विशेषण से बनी होती हैं, ये नाम धातु क्रिया होती है। ये इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, पर फिर भी आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। कृदंत क्रिया, कृदंत क्रिया के अंदर क्या होता है, जब आपका ता पीछे लग जाता है तो आपका कुछ भी प्रत्यय लग जाता है ना, आपका भाग मूल क्रिया थी हमारी, ठीक है, भागता, ता लग गया हमारा, तो ये हमारी <clears throat> कृदंत क्रिया होती है। आया समझ में? तो सिंपल है। नेक्स्ट पे चलते हैं, सजातीय क्रिया। सजातीय क्रिया के अंदर क्या होता है, हमने पहले बात करी थी ना एक भाववाचक संज्ञा के बारे में। भाववाचक संज्ञा जो क्रिया से बनी होती है, तो जब क्रिया के साथ में उससे ही बनी भाववाचक संज्ञा का यूज हम कर लेंगे ना, तो वो हमारी होती है सजातीय क्रिया, ठीक है। जैसे अच्छा खेल खेल रहे हो, वह मन से पढ़ाई, पढ़ाई होना चाहिए था, पढ़ाई पढ़ता है, गलत हो गया, पढ़, पढ़ी नहीं है ये, पढ़ाई है, पढ़ाई पढ़ता है, समझ आए? तो सिंपल है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। नेक्स्ट पे चलते हैं। समस्त क्रिया, जब हमारा समास बनता है, आगे जब हम समास करेंगे तो आपको पता चलेगा ये हाइफन वाला कौन सा समास होता है, ठीक है। तो ये हमारे क्रिया अलग अलग हो सकती है, सेम हो सकती है, इसके अंदर कुछ नहीं होता, लेकिन हमारा इस तरह से हाइफन लग जाता है। वह देख सुन नहीं सकता, वह पढ़ता लिखता नहीं है, तो कुछ भी होगा। ये हमारा जब समास होगा ना तो क्रिया होगा समास। आज ज़्यादा टाइपिंग मिस्टेक हो गई भाई, समास बनता है, ठीक है, तो वो हमारी समस्त क्रिया होती है। फिर एक आती है हमारी जो एंड में है, अनुकरणात्मक या ध्वनियात्मक। ये कैसी क्रिया बनी होती है? जो ये हमारी आवाज़ से बनी होती है। थपथपाना, बड़बड़ाना, हिनहिनाना, गड़गड़ाना, समझ रहे हो, गड़गड़ाना, मतलब कि जैसी आवाज़ होती है ना वैसा ही हमने उसका नाम दे दिया कि बादल गड़गड़ा रहे हैं, ठीक है। तो ये ये सारी चीज़ें होती हैं हमारी जो आवाज़ से बनी होती है, इसीलिए इसको ध्वनित्मक क्रिया होती है या अनुकरणात्मक क्रिया होती है, ठीक है। तो सिंपल थी, बेसिक जो आपकी मैंने बताई, जो आप पढ़ते हैं सकर्मक अकर्मक, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और जो मैंने बता दी थी। अब लास्ट में चलते हैं भैया हम वहीं पे जहाँ से हमने स्टार्ट किया था, कौन सी या कौन सी गलतियाँ होती हैं, ठीक है। तो भैया समझ लो सारे गलत है ये हमारे, कैसे कैसे गलत है बता देता हूँ अब मैं, ध्यान से समझना। देखो पहली बात तो ये समझो कि पहले के अंदर क्या गलत हो गया। पहले के अंदर जो लास्ट हमारा जो कर्ता होता है या कुछ भी होता है, इसके आधार पर हमारी क्रिया का यूज़ करते हैं, इसके आधार पर ही। तो मैदान में तीन घोड़े, दो गधे और एक भैंस चर रही है, रही है आना चाहिए था इसके आधार पर। ये हमने रहे हैं कहाँ के आधार पर कर दिया, तीन घोड़ों के आधार पर या दो गधों के आधार पर, या इसको हमने संयुक्त मानकर कर दिया, तो इसके अंदर रही है एक लास्ट वाले के आधार पर आएगा। आ गया समझ में? इसी तरह से, इसी तरह से एक चीज़ होती है, समझ लो भाई एक चीज़, ये थोड़ा सा आपको समझना चाहिए। जब छोटे बड़ों को कुछ देते हैं ना, तो वो भैया प्रदान नहीं करते, वो अर्पित करते हैं, ठीक है। वो क्या करेंगे, वो अर्पित करेंगे। आया समझ में? और जब बड़े छोटों को कुछ देंगे तो वो प्रदान करेंगे। मान लो मैं यहाँ कहता गुरुजी ने छात्रों को प्राइज को क्या कहते हैं, अभी मैं प्राइज ही कह रहा हूँ, प्राइज प्रदान किए, ठीक है, तो वो प्रदान होता है, ठीक है। अर्पित क्या होता है, अर्पित हमारा होता है जब छोटे बड़ों को करते हैं, ठीक है। तो यहाँ क्या आना था, छोटे कर रहे थे ना, बड़ों को कुछ दे रहे थे ना, गुरुजी को अभिनंदन पत्र अर्पित किया, ठीक है, छात्रों ने गुरुजी को अभिनंदन पत्र अर्पित किया। तो ये चीज़ें पता होनी चाहिए। ये मैंने आपको बता ही दिया था, बहुत ज़्यादा हम यूज़ करते हैं, गलत चीज़ें यूज़ करते हैं। अब जैसे मैंने बताया था उत्तर, उत्तर दिया जाता है, बात पूछी जाती है और प्रश्न किया जाता है। इसी तरह से एक और चीज़ मैं बताता हूँ आपको, कई बार जैसे फ़ोटो, उसने हमारी फ़ोटो खींची, ठीक है, तो खींचा, फोटो को खींचा जाता है। आज ऐसे बोलते हैं कि फोटो ले ले भाई, तो वो फोटो ले ले जो होता है ना, ले फोटो लेना या ये सारी चीज़ें, ये गलत होता है। इसी तरह से चित्र बनाया जाता है, चित्र कई बार ऐसे कह देते हैं, जो यूपी के अंदर ये दिक्कत है, ये मैंने देखी है, वो ये कहते हैं चित्र खींच दिया, ठीक है, या हमारे असम साइड में या बंगाल साइड में हमारे बच्चे ये कई बार यूज़ कर देते हैं। दिल्ली हरियाणा में इस तरह की चीज़ें नहीं हैं, लेकिन यहाँ ये वाला बहुत यूज़ किया जाता है। अच्छा, एक और चीज़ बताता हूँ, आपको हंसी आएगी, लेकिन भैया हमारे यहाँ पे असम के अंदर पानी को खाते हैं, मतलब कहते हैं, ठीक है, कि सर पानी खा लिया आपने या चाय खा लिया, तो ये आपका बंगाल के अंदर, असम के अंदर इस तरह की हिंदी यूज़ करते हैं भाई वो, ठीक है, तो समझना इन चीज़ों को, लेकिन वो गलत है। अब बात करते हैं, यह कार 20 लाख की ली है, लेना कुछ नहीं होता, खरीदी है, ठीक है, मैंने एक कार 20 लाख की ली है, ऐसा कुछ नहीं होता, ये हमने खरीदी है। इस तरह की चीज़ें आपको यूज़ करना होता है, बाकी तो कोई दिक्कत की बात नहीं होती, ठीक है, सिंपल है आपका, मेरे को ऐसा नहीं लगता कुछ रह गया आपका, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ रह गई थी, हाँ, एक हमने पूर्वकालिक क्रिया रही करी थी ना भाई, पूर्वकालिक, इसके अंदर, इसके अंदर एक चीज़ और होती है, इसके अंदर ये ये जो क्रिया बनेगी ना, इसके अंदर एक और बात याद रखना, इसके अंदर कर या करके जुड़ा होगा ना तो हमारी बनी होगी, ठीक है, इस तरह से भी आप याद कर सकते हैं, ठीक है। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ रहे। मैं था आपका भाई Prateek Malik. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक और कमेंट जरूर करना भाई। धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।